हेलो फ्रेंड्स, ये मेरी क्लाइंबिंग asparagus fern की बेल है। ये बेल बहुत खूबसूरती से ग्रो करती है। इस बेल को अगर हम ज़रा से भी सपोर्ट दे देते हैं तो उस सपोर्ट के सहारे ये अपने आप बहुत अच्छे से ग्रो करना शुरू कर देती है। और इस प्लांट के इस नेचर की वजह से मोस्टली इस plants को गेट्स को कवर करने में, बालकनीज़ को कवर करने में और टेरेसेस में हम यूज़ करते हैं। इसकी लीव्स जो होती हैं वो बहुत ही खूबसूरत होती हैं। मैंने अपने इस प्लांट को एक बालकनी से दूसरी बालकनी पे सपोर्ट दे के ग्रो करा है और ये देखिए नीचे से ऊपर कितनी खूबसूरती से जा रहा है और ऊपर से ये इसका व्यू आप देख सकते हैं। हालांकि इस प्लांट में कोई फ्लावरिंग नहीं होती, बट रिसेंटली मैंने नोटिस करा है कि मेरे इस प्लांट में ये काले काले दाने, बिल्कुल काली मिर्च के जैसे दाने ही थे जो ग्रो हुए हुए थे। तो जैसा कि मेरा नेचर है कि gardening में हर नया नई चीज़ से एक्सपेरिमेंट ज़रूर करती हूँ, तो मैंने इन सारे जो जो भी ये ब्लैक सीड्स थे, इन सभी ब्लैक सीड्स को मैंने कलेक्ट करा और इन सीड्स को कलेक्ट करके मैंने सोचा क्यों ना इनको ग्रो करके देखूं, अगर इस प्लांट को मैं इन सीड्स की हेल्प से ग्रो कर पाऊँ। हालांकि मेरे को आइडिया नहीं था कि इन सीड्स से मैं कुछ कर पाऊँगी, लेकिन इस प्लांट पे जितने भी ये सीड्स थे, इन सभी सीड्स को देखिए मैंने ये प्लेट में कलेक्ट कर लिया है। ये लगभग 10 से 15 जो हैं दाने हैं और देखने में बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं जैसे काली मिर्च के दाने होते हैं। इन दानों को कलेक्ट करने के बाद मैंने एक पॉट में कोकोपीट ली है, क्योंकि कोकोपीट जो है वो एक बेस्ट मीडियम है जिसमें हम कोई भी कटिंग या सीड्स को ग्रो करते हैं। या तो हम कोकोपीट ले सकते हैं या रिवर सैंड ले सकते हैं। मैंने इसमें कोकोपीट ली है और मैंने इस पॉट में कोकोपीट लेके लगभग हर दो इंच की दूरी पे मैंने इन सभी सीड्स को लगा लिया है। इन सीड्स को इस पॉट में लगाने के बाद इनको हल्के हाथ से मैंने दबा दिया और उसके ऊपर ये कोकोपीट की एक जैसे लेयरिंग सी कर दिया है ताकि मेरे सीड्स को मॉइस्चर अच्छे से मिले। और उसके बाद मैंने इनको पानी दे दिया और इनको मैंने सेमी शेड में रख दिया था, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में नहीं रखा, सेमी शेड में प्लस ओपन में रखा है फ्रेश एयर में, जहाँ मेरे इस प्लांट को फ्रेश एयर मिले। और आ, मैं तो इस पॉट को लगभग भूल ही गई थी, लेकिन 10 से 15 दिन बाद जब मैंने देखा तो इसका रिज़ल्ट आप ये देख लीजिए। रिज़ल्ट ये है कि इन सीड्स में से प्लांट ग्रो हो गए हैं। हालांकि रिज़ल्ट 100% नहीं था, लगभग मैंने 10-15 सीड्स से और 10-15 सीड्स में से फिर भी 50% मेरे को रिज़ल्ट मिला है। लगभग 7-8 पौधे ये इन सीड्स से मेरे निकल आए हैं। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा है इस तरीके से मैंने एक एक्सपेरिमेंटल बेस पे करा, लेकिन इन सीड्स से मैंने ये नए plants मैंने ग्रो कर लिए हैं। और इसी तरीके से gardening में छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, अगर इनका हम ध्यान रखें तो हम plants को बहुत इजीली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और यही छोटी-छोटी बातें हैं जो हमारे गार्डन को हमेशा हरा भरा रखती हैं। और इसी तरह की छोटी-छोटी टिप्स और gardening ideas के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। Stay healthy, stay tuned, happy gardening.